Hello XUV 700.
Hello friends, welcome back to the car auto show. XUV700 के अंदर 60% ऑफ हाई स्ट्रेंथ स्टील का यूज किया गया है, जो एक सेफ्टी केज के रूप में काम करेगा। महिंद्रा ने अपने ऑफिशियल इंस्टाग्राम हैंडल्स पर वीडियो पोस्ट करते हुए कंफर्म किया है, ऑटो बूस्टर हेडलैम्प्स का मतलब होता है रात को जब आप ड्राइव करते वक्त 80 माइल की स्पीड प्लस करोगे तो यह कार अपने ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स को ज़्यादा हाई पावर तरीके से।
Hello XUV 700.
और महिंद्रा ने ऑफिशियल तौर पर यह बताया है कि इस सेगमेंट की सबसे बड़ी सनरूफ होने वाली है। अगर आप इस गाड़ी में बैठते हैं और इसके अंदर मिलने वाली है आपको इस सेगमेंट की सबसे बड़ी सनरूफ, तो आपको एहसास नहीं होगा कि आप एक कन्वर्टेबल में बैठे हो या फिर आप बैठे हो एक SUV के अंदर। और अगर वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना, ताकि जब भी जिसको महिंद्रा ने स्काई रूफ नेम दिया है, ऑल्सो ये भी क्लेम किया है। और एक और इसके अंदर हाई एंड कार वाला फीचर इसके अंदर आ सकता है, वो है ADAS। ADAS system अपने आप सेंस करके ब्रेक्स को अप्लाई कर देता है, जिससे कि आप एक्सीडेंट से बच सकें, जो कि फर्स्ट इन सेगमेंट है और बहुत ही ज्यादा बेहतर होने वाली है ये SUV XUV 700। और इसके अंदर आपको मेमोरी सीट्स का फंक्शन भी देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ही ज्यादा हाईटेक है। और जैसे इसके अंदर normal features, electronic parking brake, electric seat adjustable, full glove box, cruise control, normal features तो आपको इसमें देखने को मिलेंगे ही। और यह एक प्रॉपर SUV होने वाली है, इसके अंदर आपको 4 व्हील ड्राइव का ऑप्शन जरूर मिलेगा, जो बहुत ही ज्यादा हाईटेक लगती है अपने इस सेगमेंट में। और इसके डोर हैंडल्स पे आप और इसके अंदर मिलने वाली है आपको मर्सिडीज की दिखने वाली एक बड़ी सी टच स्क्रीन, जो एक मर्सिडीज की तरह इलेक्ट्रिक एडजस्ट के लिए सीट्स के बटन्स भी देख सकते हैं, जो फर्स्ट इन सेगमेंट है। इसके अंदर मिलने वाले हैं आप इस SUV के अंदर आपको रेंज रोवर वाले डोर हैंडल्स मिलेंगे, जो बहुत ही ज्यादा बेहतर लगते हैं इस सेगमेंट के अंदर। अगर अब इंजन के बारे में बात करें तो इसके अंदर आपको 2.2 लीटर का टर्बो डीजल इंजन मिलने वाला, जो बहुत ही ज्यादा पावरफुल है। इसके अंदर आपको पावर मिलती है 180 bhp की पावर। और दूसरा है 2 लीटर का M Stallion TGDI turbo petrol engine, जिसके अंदर आपको 200 bhp की पावर देखने को मिलेगी। और XUV700 testing जोरों जोरों से चल रही है। XUV700 को एक बार फिर से टेस्टिंग करते हुए देखा गया, मतलब कि XUV700 जल्दी लॉन्च होने वाली है। अब बताया जा रहा है कि XUV700 आपको जुलाई के एंड में या फिर अगस्त के स्टार्टिंग में लॉन्च की जा सकती है। और इस सेगमेंट में आने वाली Hyundai Alcazar के अंदर आपको 2 लीटर का पेट्रोल इंजन मिल पाता है, जिसके अंदर आपको 153 bhp की पावर मिल जाती है, जो कहीं ना कहीं XUV700 की पावर से बहुत ही कम होगी। और वहीं दूसरी तरफ है टाटा सफारी और MG Hector और जीप की कंपस, जिनके अंदर आपको 2 लीटर का टर्बो चार्ज डीजल इंजन मिल जाता है, जो फिएट सोर्सेस है, जिसके अंदर आपको पावर मिल जाती है अराउंड 170 bhp की। और XUV700 के अंदर आपको 2.2 लीटर का टर्बो डीजल इंजन मिलता है, जो कहीं ना कहीं इन तीनों गाड़ियों से कहीं ज्यादा पावरफुल है। और XUV700 के अंदर आपको 4x4 का ऑप्शन भी देखने को मिलेगा, मतलब महिंद्रा अपनी गाड़ियों के अंदर 4x4 का ऑप्शन जरूर लेके आएगा, क्योंकि महिंद्रा की हर गाड़ियों के अंदर 4x4 का ऑप्शन जरूर आता है। इसके अंदर आपको मल्टीपल ड्राइविंग मोड्स भी देखने को मिलेंगे। इस गाड़ी के सेंटर कंसोल में आपको सैंड मड जैसे डिफरेंट ड्राइविंग मोड्स भी मिलेंगे, जो कि बहुत ही ज्यादा हाईटेक लगता है, अच्छा है, कूल लगता है। और आपको कहीं भी इस गाड़ी को लेकर ऑफ रोडिंग कर रहे करनी हो तो आप वो भी कर सकते हैं। और Mahindra XUV 700 W601 code name पर बनने वाली है। जिस तरीके से टाटा ने अपना ओमेगा आर्क प्लेटफॉर्म बनाया है, उसी बेस पे टाटा की सफारी और हैरियर बनी है, उसी बेस पे महिंद्रा अपनी XUV 700 को बनाने वाली है कोड नेम W601 पर। और कहीं ना कहीं महिंद्रा ने XUV 700 को मर्सिडीज और BMW से इंस्पायर होकर इसको काफ़ी ज़्यादा हाईटेक तरीके से दिखाया है और बना भी लिया है, जो कि फर्स्ट इन सेगमेंट होने वाली है। अगर आप एक 7 सीटर SUV लेना चाहते हैं तो आप बस कुछ दिन और रुक जाइए, क्योंकि ये जल्दी ही लॉन्च होने वाली है। ये जुलाई के एंड में या फिर अगस्त के एंड में लॉन्च हो सकती है। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही।